नमस्कार। Lory पालने वालों में हमेशा एक सोच चली रहती है कि ये Lory Food काफ़ी कॉस्टली होता है, मुझे किसी से कहीं से सस्ते में मिल जाए या मैं कैसे इसको खुद से बना सकूं। चलिए आज मैं अपना एक्सपीरियंस आप लोगों से शेयर करता हूं कि आप इसे घर में कैसे बना सकते हैं। पिछले कुछ एपिसोड्स में मैंने हमारे देश में पाए जाने वाले काफ़ी फीड के फूड के बारे में, Lory को दिया जाने वाला फूड के बारे में बताया। तो चलिए आज हम बात करते हैं कि पाउडर वाला खाना जो होता है, जो कमर्शियल Lory Food बोलते हैं, आप घर में कैसे बना सकते हैं, वो भी सस्ते दामों पर। तो सबसे पहले मैं इंग्रेडिएंट की बात करता हूँ, फिर उसको किस तरह से बनाते हैं बताऊँगा मैं। आपको सोया सत्तू लेना है, चना सत्तू लेना है, या फिर कोई भी सत्तू लेना है जिसमें कि मिल्क पाउडर और चीनी ना हो, क्योंकि आजकल बाज़ार में सत्तू जो मिलता है रेडीमेड मिलता है, उसमें मिल्क पाउडर और चीनी पहले से मिला होता है। तो आप कोई भी सत्तू ले सकते हैं जिसमें कि चीनी और मिल्क पाउडर ना हो। आपको राइस फ्लोर यानी चावल का आटा लेना है, मेज़ फ्लोर मक्के का आटा लेना है, और सिसुमूल का पाउडर, अरारोट पाउडर भी बोलते हैं, लेकिन अरारोट करके बाज़ार में जो मिलता है वो चीज़ मैं नहीं बता रहा हूँ। जैसा स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है रॉ अरारोट, जिसको कि आप खुद ग्राइंड करके पाउडर बनाएं, वो सबसे बेहतर है। मैं इसी को यूज़ करता हूँ। ग्लूकोज लेना है, डी बिटर्ड ब्रीवर्स ईस्ट लेना है, स्पिरुलिना, स्पिरुलिना एक प्रोटीन और विटामिन का सोर्स होता है, समुद्री शैवाल होता है, सी एल्जी, और केल्प लेना है जो कि आयोडीन का सोर्स होता है। ये आपको नेट पे आराम से मिल जाएगा। कोई भी हाई फैट वाला हैंड फीडिंग फार्मूला आप अपने पसंद से ले सकते हैं। मैं केटी यूज़ करता हूँ। कटलफिश बोन का पाउडर लेना है। मल्टीग्रेन बिस्कुट, कोई भी अच्छे ब्रांड का मल्टीग्रेन बिस्कुट आप यूज़ कर सकते हैं, और नॉर्मल वाला बिस्कुट, और आपका बी पोलेन, पराग जिसे बोलते हैं। मल्टीविटामिन का पाउडर, मैं भरसेल लगा का जो म्यूटाविट है उसको यूज़ करता हूँ। आपके यहाँ अगर कोई भी मल्टीविटामिन पाउडर मिल रहा है आप उसको यूज़ कर सकते हैं। बटरफ्लाई बटरफ्लाई पी फ्लावर, अपराजिता फूल सूखा हुआ, उसको लेना है। अब मैं आपको इसकी मात्रा के बारे में बताता हूँ।
ये जो सो सत्तू है, आपको कोई भी दो किस्म का, मैं सोया सत्तू और चना सत्तू दो दिखा रहा हूँ, 400 ग्राम करके हर एक में से लेना है। और चावल का आटा या राइस फ्लोर जो हो गया उसका 80 ग्राम, मेज फ्लोर 80 ग्राम, ये जो अरारोट या सिसुमूल का पाउडर जो होता है उसका 80 ग्राम, ग्लूकोज 80 ग्राम, डीबिटर्ड ब्रीवर्स यीस्ट 50 ग्राम, आपका स्पिरुलिना 1 ग्राम, केल्प 1 ग्राम और ये हैंड फीडिंग फार्मूला जो है वो 200 ग्राम, कटल फिश बोन का पाउडर 5 ग्राम, मल्टीग्रेन बिस्किट 50 ग्राम और नॉर्मल वाला बिस्किट 50 ग्राम, बी पोलन 20 ग्राम, मल्टीविटामिन पाउडर 10 ग्राम और बटरफ्लाई पी फ्लावर सूखा हुआ 10 ग्राम। ये हो गया आपका इंग्रेडिएंट। अब इसमें जो है ये जो दो किस्म के बिस्किट हैं, मल्टीग्रेन और नॉर्मल वाला बिस्किट और कटल फिश बोन और बी पोलन और ये बटरफ्लाई पी फ्लावर, इन सबको आपको ग्राइंड करना पड़ेगा। लेकिन ध्यान रहे, बी पोलन को जब आप ग्राइंड करेंगे तो वो जो ग्राइंडर हो ज़्यादा गर्म ना हो, उसमें से अमीनो एसिड जो होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो हल्के से ग्राउंड ग्राइंड करना है इन सबको, और बाकी सारे के सारे तो पाउडर ही हैं। अब इनको मिला लेना है। इसको जो जो मात्रा मैंने बताया ये सब आप अगर मिक्स कर देंगे तो 1.5 किलो आपका बन के तैयार हो जाएगा Lory Food. आप इसको अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाएं। ये मैंने 1.5 किलो के क्वांटिटी बनाने के लिए सारा बताया है, लेकिन अगर रोज़ ये एक्सपोज होगा एयर को तो ज़्यादा दिन रहेगा नहीं। तो इसको प्रिजर्व करने के लिए कोई भी एयर टाइट वाला डब्बा या डीह्यूमिडिफायर वाले रूम में आप रख सकते हैं, या तो फिर क्वांटिटी को कम करके अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से बना सकते हैं। अगले एपिसोड में मैं बताऊंगा कि इस पाउडर को किस तरह से डिफरेंट तरीके से यूज़ करते हैं। फिलहाल इस एपिसोड में ये कमर्शियल पाउडर Lory Food जो है इतना ही। नमस्ते।